नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं Rakesh Pathak Shivani Astro channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमने एक सीरीज स्टार्ट की है फ्रॉम the very basic से लेके एडवांस की ASTROLOGY तक। तो हम उसमें राहु केतु के बारे में बात कर रहे थे। पिछली बार भी राहु केतु का वीडियो मैंने बनाया था कि राहु केतु का रिजल्ट कैसा होता है, क्योंकि राहु केतु के रिजल्ट्स के बारे में बहुत सी अवधारणाएं होती हैं, बहुत सी प्रॉब्लम्स होती हैं कि लोग कुंडली को प्रेडिक्ट करते हुए ये समझ नहीं पाते कि राहु केतु का रिजल्ट किस तरीके से हम लोग प्रेडिक्ट करें। तो उसके कुछ नियम मैंने आपको बताए थे, वो नियम मैं आपको कुंडली के ऊपर भी दिखाता हूं ताकि आपको उसका आइडिया हो जाए। तो उसके लिए आ, मैं आपको स्क्रीन शेयर कर देता हूं ताकि आप उसके अंदर देख पाएं। ये स्क्रीन मैंने आपको शेयर कर दी है। अब इसमें मैं आपको कुंडली दिखाने की कोशिश करता हूं। देखिए, कोई भी कुंडली हम लोग ले लेते हैं, जैसे ये कुंडली है। अब इसमें राहु कहाँ बैठा हुआ है? राहु लाभ भाव में है, ग्यारहवें भाव में राहु बैठा है। तो मैंने बताया था कि राहु अगर केंद्र, त्रिकोण या लाभ भाव में हो या तीसरे और छठे भाव में हो, तीसरा भाव, छठा भाव, लाभ भाव और केंद्र और त्रिकोण में हो, तो राहु केतु की पोजीशन अच्छी मानी जाती है। राहु केतु अगर आठवें भाव में बैठे या बारहवें भाव में बैठे तो वो पोजीशन बहुत खतरनाक होती है, उस पोजीशन में रिजल्ट्स बहुत बुरे मिलते हैं। तो यहाँ पे राहु अच्छा बैठा हुआ है तो राहु की दशा अच्छी रहेगी। लेकिन सूर्य और मंगल की दशा कैसी रहेगी, इसके अंदर ये भी है, फल दीपिका में एक बहुत अच्छा श्लोक है, वो कहता है येन ग्रेन सहितो भुजगादिनाथ है, यानी वो बोलता है कि जिस भी ग्रह के साथ राहु बैठता है, राहु जैसे ग्रह के साथ बैठता है उसके गुणदोष ग्रहण करके उसी ग्रह का सा प्रभाव दिखाता है। अब जैसे इस कुंडली के अंदर राहु बैठा है सूर्य के साथ या राहु बैठा है मंगल के साथ, ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि राहु मंगल को, जब भी मंगल की दशा आएगी, मंगल की दशा थोड़ी कष्टकारक रहेगी क्योंकि राहु साथ बैठा है और राहु सर्प के समान होता है जो अपना विष फैला देता है।
तो राहु की अंतर्दशा तो यहाँ पे ठीक रहेगी क्योंकि ग्यारहवें भाव में है, लाभ भाव में है, राहु की पोजीशन अच्छी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मंगल और सूर्य की दशा पे राहु का प्रभाव जरूर पड़ेगा, क्योंकि राहु जैसे ग्रह के साथ बैठेगा उसके गुण दोष ग्रहण करके उसी ग्रह का सा प्रभाव वो दिखाता है। राहु सूर्य के साथ है, इसलिए सूर्य के जो भी गुण दोष हैं वो राहु भी दिखाएगा। राहु मंगल के साथ है, इसलिए मंगल के जो भी गुण दोष हैं वो राहु भी दिखाएगा। तो ये आपके समय ध्यान रखना होता है। तो ऐसे में जब भी सूर्य और मंगल की दशा होगी तो दशा के अंत में हमेशा कुछ ना कुछ कष्ट जरूर रहेगा, क्योंकि राहु विष छोड़ देता है अपना उसके ऊपर। दूसरी बात, राहु के लिए इसमें एक इन्होंने बहुत अच्छी बात मैंने आपको कल बताई थी कि राहु केतु केंद्र में हो। जैसे कोई और कुंडली में आपके सामने खोलने की कोशिश करता हूं, अगर किसी कुंडली में मुझे केंद्र में मिल जाते हैं राहु केतु, इस कुंडली में राहु आठवें भाव में, जैसे यहाँ देखिए राहु आठवें भाव में है, तो इस कुंडली में राहु के प्रभाव बहुत नेगेटिव होंगे। यहाँ राहु के प्रभाव बहुत नेगेटिव होंगे क्योंकि राहु आठवें भाव में है। अब आते हैं दूसरी कुंडली में, किसी कुंडली में देखते हैं कि राहु, इस वाली कुंडली में देखते हैं राहु कहाँ पर है। यहाँ भी राहु आठवें भाव में है, तो राहु की दशा ऐसे जातक के लिए बहुत अच्छी नहीं जाएगी, बहुत विपरीत परिणाम देने वाली दशा होगी। राहु की दशा में ऐसे जातक को कलह होगा, पीड़ा होगी, कष्ट होगा, लंबी बीमारी हो सकती है। तो ये ध्यान रखने वाली बात है कि राहु की पोजीशन है कहाँ। राहु केंद्र त्रिकोण में हो, मैं वही कोशिश कर रहा हूं कि कोई कुंडली ऐसी हो जिसमें राहु केंद्र त्रिकोण में हो तो आपको उससे आइडिया लग जाए। अब देखिए यहाँ पे केतु देखिए, यह राहु ग्यारहवें भाव में है, अच्छे रिजल्ट करेगा। राहु तो ग्यारहवें भाव में है तो उसकी अंतर्दशा अच्छी जाएगी। ये मैंने बताया कि केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में हो, तीसरे छठे भाव में हो तो राहु दशा अच्छी जाती है। केतु देखिए, केतु यहाँ पे त्रिकोण में है, केतु यहाँ पे त्रिकोण में है और शनि के साथ है। और शनि कौन है? शनि केंद्र का स्वामी है, ग्यारह नंबर केंद्र में उसकी राशि है, मूल त्रिकोण राशि, उसका स्वामी है। तो केतु त्रिकोण में बैठा, केंद्र के स्वामी के साथ बैठा, तो यहाँ पे ये शनि केतु का राजयोग बन गया। तो ये शनि केतु आपको बहुत अच्छा फल देंगे। आपको ये नहीं देखना कि अरे शनि केतु साथ मिल गए हैं या राहु शनि साथ मिल गए हैं तो फल तो अब तो फल का सत्यानाश हो गया या फल अब अच्छे नहीं मिलेंगे। आपको ध्यान देना है कि राहु केतु अगर केंद्र त्रिकोण में बैठे हों और साथ में उनके केंद्र या त्रिकोण का स्वामी हो तो वो योगकारी होते हैं, राजयोगकारी होते हैं। तो यहाँ पे केतु जो है वो राजयोगकारी ग्रह बन जाता है। एक प्रिंसिपल मैंने आपको ये बताया था कि राहु केतु फल कहाँ का करेंगे। अब देखिए राहु इस भाव में ग्यारहवें भाव में बैठा है, ये ग्यारहवां भाव, तो ग्यारहवें भाव का फल राहु करेगा, तीव्रता से फल करेगा। जब भी राहु की अंतर्दशा आएगी लाभ देगा, क्योंकि राहु यहाँ अच्छा होता है। बड़े भाई बहनों से संपर्क आपके अच्छे होंगे, इंटर रिलेशंस आपके मजबूत होंगे, इंटरनेशनल रिलेशंस आपके मजबूत होंगे। आप कोई किसी कंपनी का जॉइंट वेंचर करना चाहते हैं तो आप जॉइंट वेंचर कर सकते हैं, क्योंकि इससे इंटरनेशनल जॉइंट वेंचर भी देखते हैं ग्यारहवें भाव से। तो ग्यारहवें भाव से जो भी रिजल्ट मिलते हैं, आपके डिजायर्स हैं वो फुलफिल होंगी राहु की अंतर्दशा में, तो वो सब चीजें पूरी होंगी। तो राहु यहाँ के फल भी देगा। और राहु कहाँ के फल देगा? राहु यहाँ बुध की राशि में है, तो राहु की जिम्मेदारी बनती है कि वह बुध की दोनों राशियों का फल करेगा। राहु और केतु की ये जिम्मेदारी बनती है कि राहु और केतु जिस भी ग्रह की राशि में हो उस ग्रह की दूसरी राशि का फल भी वो करेंगे। तो राहु इस ग्यारहवें भाव का फल करेगा, साथ में राहु आठवें भाव का फल भी करेगा। जहां राहु आपको लाभ देगा, इंटरनेशनल रिलेशंस आपके मजबूत करेगा, आपके फुलफिलमेंट डिजायर करेगा, वहां आपको कलह भी करवाएगा, घर के अंदर पीड़ा भी करवाएगा, कष्ट भी करवाएगा, हो सकता है कोई बीमारी भी दे दे। तो ये भी देखने वाली बात है कि जिस राशि में राहु बैठा है उस ग्रह की दूसरी राशि कौन से भाव में है। तो चूंकि वो आठवें भाव में है तो आठवें भाव के रिजल्ट देने की जिम्मेदारी भी राहु के पास है, ये आपको समझना पड़ेगा। तो यहां राहु के रिजल्ट हुए। उसके बाद कहते हैं राहु के बारे में बड़ा एक इंपॉर्टेंट श्लोक है, वो भी मैं आपको बताना चाहता हूं ताकि आपको प्रेडिक्शन करते हुए ध्यान न रहे। यदि केंद्रीय त्रिकोणे व निवेशिता तमोग्रह, ये क्या बोलते हैं कि यदि राहु और केतु केंद्र में बैठा हो, ये तो मैंने बताया, और त्रिकोण से संबंध करता हो तो राजयोग बन जाता है, और त्रिकोण में बैठा हो और केंद्र के स्वामी संपर्क करता हो तो भी राजयोग बन जाता है। जैसे इस कुंडली के अंदर ये केतु और शनि का राजयोग बन रहा है। दूसरा कहते हैं तमोग्रहो शुभारूढ़ो संबंधो येन केनचित अंतर्दशानुरूपेण भवेताम योग कारको। यहाँ क्या कहते हैं? यहाँ कहते हैं कि राहु या केतु शुभ ग्रह की राशि में हो और अच्छे स्थान पे हो। शुभ ग्रह की राशि में इसके बृहस्पति की राशि में हो, बुध की राशि में हो, चंद्र की राशि में हो, शुक्र की राशि में हो। राहु केतु शुभ ग्रह की राशि में हो और अच्छे स्थान में मीन्स के केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में, तीसरे छठे भाव में हो, तो उन अपनी अंतर्दशा में शुभ फल देते हैं, उनकी अंतर्दशा में शुभ फल मिलेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो राहु केतु का है। तो राहु केतु के बारे में मैंने आपको कुछ पॉइंट्स बताए। राहु केतु के बारे में एक पॉइंट ये भी है कि राहु अगर बारहवें भाव में हो किसी कुंडली में तो राहु हमेशा विदेश के लिए दिमाग घुमाता रहेगा, क्योंकि मैंने बताया था कि जिस भी भाव में राहु होता है वो उस भाव के प्रति पैशन आपका बढ़ जाता है, उस भाव की चीजों को, उस भाव के कारकत्वों को आप पाना चाहते हैं। तो राहु बारहवें भाव में हो तो आप विदेश के बारे में सोचते रहेंगे हमेशा।
चंद्रमा और राहु की युति हो और राजयोग ना बनता हो, चंद्रमा राहु की युति हो यानी राहु केंद्र में हो और चंद्रमा त्रिकोण का स्वामी हो के राजयोग बना रहा हो, अगर ऐसी स्थिति ना हो, राहु चंद्र की युति हो, तो उस केस में आदमी दिन में भी सपने देखने का आदी हो जाता है। राहु मंगल की युति हो, वो अच्छी युति नहीं होती। अगर राजयोग ना हो, अगर राजयोग ना हो, राहु केंद्र में बैठा हो और मंगल त्रिकोण का स्वामी हो, या राहु त्रिकोण में हो मंगल केंद्र का स्वामी हो, दोनों साथ बैठे हो तो राजयोग बन गया। वो नहीं, राहु मंगल राजयोग नहीं बना रहे हैं और तब साथ बैठे हैं तो वो हथियार का प्रयोग भी करवा देते हैं। अंगारक दोष जिसे आप लोग बोलते हैं, वो दोष यहाँ पर हो जाता है। क्योंकि राहु भी पैशन हो गया, मंगल भी तीव्रता आ गई, तो दोनों चीजें एक दूसरे से जुड़ जाती हैं, तो आदमी के अंदर जोश बहुत ज्यादा आ जाता है, तो वो हथियार का प्रयोग करवा देता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। केतु को लोग कहते हैं कि डिटैचमेंट का कारक है। डिटैचमेंट नहीं होता, ऐसा नहीं है। डिटैचमेंट वर्ड्स इसके लिए इस्तेमाल करना उचित नहीं है। केतु अगर सातवें भाव में बैठ जाए तो आदमी डिटैच नहीं है कि सातवें भाव से डिटैच हो गया, बस हाँ उसकी शादी में खास इंटरेस्ट नहीं होता। केतु पांचवें भाव में बैठा हो तो आदमी की संतान में कोई खास इंटरेस्ट नहीं होता, अरे संतान है कर लेंगे यार, अभी कोई जल्दी नहीं, बस इतना फर्क होता है। तो ये था राहु और केतु के बारे में जो मैंने आपको बताया दोनों वीडियो में। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि मेरा मोटिवेशन बढ़ता रहे। और इसके अलावा एडवांस ASTROLOGY कोर्स हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।